आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम राजाजी नेशनल पार्क में आए थे, तो आज आपके लिए एक ट्री की चर्चा करेंगे। इसको हम धूप फली के नाम से जानते हैं। इसकी आप फली देख रहे होंगे। कुछ लोग इसको मरोड़ फली कहते हैं। मरोड़ फली कहना तो उचित नहीं होगा। मरोड़ फली हेलेक्टेरिस आइजोरा को कहा गया है। ये bignoniaceae का मेंबर है और ये जो प्लांट है इसका साइंटिफिक नेम Fernandoa adenophylla या हाइग्रोफ्रैग्मा एडिनोफाइलम के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। हाईली medicinal ट्री है। इसके कंपाउंड leaves आप देख रहे होंगे और इसकी जो छाल है इसका औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाया जाता है। मित्रों, ये जो प्लांट है ये वाइड एंटीडोट का कार्य करता है। एंटीडोट एक्टिविटी इसकी स्नेक बाइट के लिए, स्कॉर्पियन बाइट के लिए, डॉग बाइट के लिए या मंकी बाइट के लिए भी आप एज ए एंटीडोट इस प्लांट का उपयोग कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, आप इसकी छाल का डिकॉक्शन बनाकर घाव को धो सकते हैं और साथ ही साथ 50 ml तक इसका आप जूस बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। मित्रों, जो फली में मेरे हाथ में है इसके अंदर आप देखिए किस प्रकार से इसके विंग्ड सीड होते हैं और उनसे इसका तेल तैयार किया जाता है, मालिश तेल। ये देखिए कितनी सहजता से ये इन्हीं के माध्यम से ये प्रोपेगेट कर लेता है और इससे जो मालिश तेल तैयार किया जाता है वो गाउट, रूमेटिक आर्थराइटिस इन सब के निवारण के लिए उपयोग में आता है। वंडरफुल ये एंटी गाउट एक्टिविटी अपनी शो करता है। एनाल्जेसिक एक्टिविटी इसकी होती है, एंटी नोसिसेप्टिव इसकी होती है जो नेचुरल पेन किलर का कार्य करता है। यह एंटी पायरेटिक एक्टिविटी बुखार से निराकरण करता है, कहीं सूजन हो गई हो तो सूजन को दूर करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी कह सकते हैं। Antipyretic, antifungal, antibacterial, anti gout, anti arthritic activity इस प्लांट की होती हैं। साथ ही साथ इस प्लांट की इम्यूनागोग एक्टिविटी भी होती है जो मेल और फीमेल दोनों के हार्मोन को रेगुलेट करने का कार्य करता है। मित्रों, इनफर्टिलिटी की समस्या को भी इस प्लांट की छाल का डिकॉक्शन इस आसानी से दूर करता है। एमिनोरिया में क्या होता है कि साइकिल का, मेंस्ट्रुअल साइकिल का ना आना, हार्मोन को रेगुलेट करके उस समस्या को दूर करता है। नाइटफॉल की समस्या हो, चाहे प्री मैच्योर इजैकुलेशन की समस्या हो, उसको भी इस प्लांट का काढ़ा शहद मिलाकर आप सेवन कीजिए, बहुत अच्छा ये लाभ करता है। अगर स्केबीज़ की समस्या हो या प्रूराइटिस की समस्या हो या रेसिस की समस्या हो, स्किन इरिटेशन की समस्या हो, तो इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप लगा दीजिए, बहुत अच्छा ये कार्य करता है। मित्रों, इस प्लांट के अंदर बीटा सीटोस्टेरॉल, ursolic acid, और एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड पाया जाता है और इसी के कारण इसकी एनाल्जेसिक एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी होती है। ओलिनोलिक एसिड भी इसके अंदर पाया जाता है। Wonderful antioxidant anti inflammatory activity इस प्लांट की होती है। कि आप फलियां देख पा रहे होंगे, बिल्कुल स्नेक के जैसी इनकी मॉर्फोलॉजी है। तो देखने से समझ में आता है कि स्नेक बाइट का एंटीडोट ये प्लांट है और आसानी से जंगलों में ये पाया जाता है, लेकिन जानकारी के अभाव में हम इनके औषधीय गुणों को एक्सप्लोर नहीं कर पाते हैं। कई बार हानिकारक जीव जंतु के काटने से घाव बन जाता है और वो भरता नहीं है और गांठ भी बन जाती है। तो उसके निराकरण के लिए आप घाव को इसके काढ़े से धो दीजिए और इसमें आप इसका पेस्ट भी लगा सकते हैं। इस प्लांट की एंटी यूरिएज एक्टिविटी भी होती है। तो मैं कहूँ कि स्कैबीज़ के लिए, एंटीडोट एक्टिविटी के लिए, एनाल्जेसिक एक्टिविटी के लिए, एंटी इन्फ्लामेटरी एक्टिविटी के लिए, एंटीपायरेटिक एक्टिविटी के लिए, एंटी आर्थराइटिक एक्टिविटी के लिए, एंटी गाउट एक्टिविटी के लिए, स्किन केयर के लिए आप इस प्लांट का वाइड स्पेक्ट्रम यूज़ कर सकते हैं। नेचुरल एंटीसेप्टिक है और ये एंटीबायोटिक का भी कार्य करता है। इस प्लांट का बार्क का डिकॉक्शन आप सेवन कर सकते हैं, साथ ही साथ घाव को भी इसके डिकॉक्शन से धो सकते हैं और बार्क ना मिले तो इसके पत्र का उपयोग किया जा सकता है। ट्यूमर्स की गांठें भी हो जाती हैं, उनमें पेन होता है तो उससे भी ये प्लांट निराकरण करते हुए उसको ये दूर करता है। हाईली medicinal प्लांट है। पत्र, बीज, बीज से निकलने वाला तेल, इसकी छाल, इसकी मूल सभी औषधीय गुणों के लिए उपयोग में आते हैं। आप इसको सीड के माध्यम से, कटिंग के माध्यम से प्रोपेगेट कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से टेलीफोनिक कम्युनिकेशन कर सकते हैं और ये जानकारी अपने मित्रों के, साथियों के साथ साझा कीजिए ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो सकें। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। प्रणाम, नमस्कार।